तो हेलो दोस्तों, आज के Defence Update वीडियो में AMCA में एक ऐसा घातक हथियार लगने जा रहा है जिसके कारण AMCA six generation fighter jet होने वाला है। तो उसी हथियार के बारे में डिटेल से बताने वाले हैं। नए हो तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत लिखना ना भूलें। तो आज की Defence Update वीडियो शुरू करते हैं। तो इस घातक हथियार का नाम है Laser weapon. तो भारत के AMCA में फ्यूचर में Laser weapon लगने जा रहा है। तो हमारा डीआरडीओ अभी फिलहाल Laser weapon पे बहुत ही ज़ोरों शोरों से काम कर रहा है। तो Laser weapon लगने के बाद हमारा जो AMCA है वो दुनिया का सबसे एडवांस फाइटर जेट बनने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। उसके अलावा जो ये Laser weapon होगा वो दुश्मन देश के फाइटर जेट होंगे, हेलीकॉप्टर होगा। उसके अलावा अगर हाइपरसोनिक मिसाइल भी आती है उसको भी रोकने में सक्षम होगा। पर इस हथियार को लगाने में सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि ये कहाँ पे लगेगा, क्योंकि अगर पोड के स्वरूप में लगता है तो AMCA का जो स्टेल्थ फीचर है उसको कम करेगा। तो उससे पहले अमेरिका ने भी एक बार ट्राई किया था, जो अपना एफ सिक्सटी है उस पर पोड लगा के Laser सिस्टम का अमेरिका ने ट्राई किया था। तो अगर डीआरडीओ पॉड के स्वरूप में Laser सिस्टम को लगाता है तो थोड़ा सा स्टेल्थी फीचर के साथ कॉम्प्रोमाइज़ होगा। अगर AMCA में कहीं भी इंटरनली Laser weapon फिट करता है तो स्टेल्थी फीचर भी कम नहीं होगा। और Laser weapon को तो बारे में आप सभी को पता होगा कि Laser weapon के साथ हमारा जो AMCA आएगा वो बहुत ही ज़्यादा एडवांस होने वाला है। तो अगर बहुत ही जल्द यानी कि 2030 से पहले भी ये Laser इंस्टॉल हो जाती है तो हमारे लिए बहुत ही बड़ी अचीवमेंट रहेगी। तो फिलहाल चाइना के पास भी ऐसा कोई भी हथियार अभी फिलहाल अवेलेबल नहीं है। तो भारतीय वायुसेना को ये Laser weapon के बाद बहुत ही बड़ी एज मिल जाएगी। और जो हमारा AMCA मार्क टू आएगा वो बहुत ही ज़्यादा एडवांस, उसके अलावा सिक्स जनरेशन फीचर के साथ लेस होने वाली है। वीडियो अच्छा लगे तो please subscribe my channel. Thank you for watching.